तो आज हम एनाटोमी में पढ़ेंगे बॉन मेरो के बारे में प्रीज वाचिंग दिस ता लिंक इस गिवन इन दिस्क्रिप्शन सो लेट्स बिगें बॉन मेरो बॉन मेरो एक वस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू होता है जो प्रेजन्ट होता है कैविटी में एक तरह से मेंडलर कैविटी होती है बॉन के अंदर कैविटी एक तरह से स्पेस भी कह सकते है एट बर्थ जो हमारी मेरो होती है वो रेड और एक्टिव हिमो पोईसिस होती है अब बात करते हैं बॉन मेरो से ही कनेक्टिड की पार्ट्स क्या होते हैं एक डेवल पिक लॉंग बॉन के क्या क्या पार्ट होंगे हमारे तीन पार्ट होते हैं बेसिकली एपिफाइसिज डाइफाइसिज और मेटाफाइसिज पहले बात करते हैं एपिफाइसिज की एपिफाइसिज वो पार्ट होता है बॉन का जो डेवलप होता है सेकेंडरी सेंटर ओफ ओस जो हमारा secondary center होता है वो हमारा epiphysis कहलाता है जैसे कि हम example के तोर पे end point जो होता है हमारा long bone का उसको हम epiphysis कहते हैं फिर बात आती है हमारी diephysis की diephysis वो पार्ट होता है bone का जो develop होता है primary center of ossification पे जैसे कि हमारा shaft होती है long bone की यानि की एक bone के बीच का हिस्सा जो होता है उसको हम diephysis कहते हैं फिर बात आती है metaphysis की metaphysis ये zone होता है bone का जिसमें actively growth scene होती है ये present होता है epiphysis और it is present at the junction of epiphysis और diephysis epiphysis और diephysis के junction पे जो मिलता है वो हमारा metaphysis होता है ये हमें ज्यान रखना है अब जो structurally जो bone होती है उसमें outer covering जो होती है उसको हम periosteum कहते हैं और हम अगर deeper जाते हैं तो जो हमारी compact bone होती है वो made up होती है series of lamella कर जो की कुछ नहीं बस एक boni plate होती है जो एक collag fiber से बनी होती है अब जो matrix है वो calcified होता है with calcium and phosphate इसलिए हम mainly बोलते हैं bone में calcium and phosphate पाय जाता है जो osteoblast है वो immature boni cells होते हैं जो present होते है periosteum के periosteum क्या था एक outer covering थी एक bone की उसको हम periosteum कहते हैं उसके जो पास पाये जाते हैं उसको हम osteoblast कहते हैं जो एक immature boni cells होते हैं फिर बात आती है osteocides की osteocides जो होते हैं वो mature bone cells होते हैं जो lamina के between present होते हैं अब हमें difference पता होना चाहिए कि osteoblast जो हमारा है वो outer covering के पास present होता है और जो हमारा osteocides होते हैं वो हमारे in between of lamina के present होते हैं जो की हमारे compact जो bone है वो made up होती है lamina के series of lamina के और उसी के बीच में osteocides पाये जाते हैं so now here you can see the diagram of the bone upper you can see the secondary center जो हमने epiphysis में पढ़ा था उसको कहते हैं फिर आता है हमारा diephysis जो shift होती है जो middle part होता है bone का उसको हम shift बोलते हैं और फिर आता हमारा metaphysis metaphysis basically growth जो होती है bone की उसमें दिखता है active growth में और यह डाफिस और epiphysis के junction पे present होता है so यह था हमारा bone marrow के बारे में so that's all for this video do subscribe if you like and thanks for watching